मन्जोद काल्रा का परिवार जो है समाय साथ मौझूद है और एक करारी शिकस दी है पाकिस्तान को इंडिया ने अंडर 19 वोल्ल कप में और परिवार में खुशी का माहौल है सबसे पहले मन्जोद की माता जी से बात करते हैं मैं क्या जो अब तक प्रदर्शन रहा है पूरे इस टूर्णमेंट में मन्जोद का उसको लेकर क्या कहना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है पूरे टूर्णमेंट में उसने अच्छा प्रदर्शन किया अपना और यह ऐसे ही करता रहेगा इसके एक सेंश्री बननी चाहिए थी बस वह हमने मिस किया इसको सुबह से कितने बज़े से आप लोग बैट गे मैश देखने के लिए मा का जो बैटे के लिए मा का जो प्यार होता है और जो फलता में हाथ होता है पूजा पार जो जला के आप सुबह से वैट हूई है क्या प्रागना गीती भगवान ते मैंने यही बोला था कि मन्जोद तो अच्छा करे गरे पूरी टीम भी अच्छा करे यह स्पोर्ट अगर पूरी टीम की अच्छी तो तभी अच्छा कहलेंगे यह लोग मैंने तो सब टीम के लिए अच्छा आपने कभी सोचा था कि मन्जोद क्रिकेटर बनेगा और इतना ना यह मंजोट की माता जी जिनका कहना था कि वह पढ़ाई लिखाई चाहते हैं थी कि पाइनल लिखने में मंजोट अच्छे बने हितेश हमाएं साथ मंजोट के जो ब्रदर है वो इस समय है मंजोट अच्छा परफॉर्म कर रहा है और होफुली उसे उमीद है कि फाइनल में भी ऐसा ही अच्छा परफॉर्म करें आपको देखकर मंजोट ने क्रिकेट खेलना सीखा था मैं ग्राउंड पर जाता था तो मेरे साथ ही जाता था वो नौकिंग करता था मेरे को मतलब मैच जाता था मेरे और मेरे को देख देकर मतलब खेलना सीखा उसमें आज अब तक कर जैसा कोई कमी आप उनको बताना चाहेंगे जिस पर उन्हें सुधार करना बस वो थोड़ा ना मतलब इनिंग्स को केरी ओन नहीं करता सेट हो के वो लाप्स ओफ कॉंसेंट्रेशन होती है औ इन पागिस्तान और इंडिया का तो बहुत जो रहता है कॉंपिटिशन बहुत हार्ड रहता है और पागिस्तान बहुत जैसे कहते है अनप्रेडिक्टेबल टीम होती है बट इस कॉंपिटिशन में वो ऐसे अनप्रेडिक्टेबल टीम नहीं दिखी इंडिया की बॉलिंग